हमास को परण परण पड़ेगा इस्राइल को जीतना होगा गाज़ा युद को तीन महीने से ज्यादा का वक्त हो चुका है 23,000 से ज्यादा फिलिस्तीनी इस्राइल हमास के युद में मारे जा चुके हैं उत्तरी गाजा, दक्षणी गाजा, मध्ध गाजा और गाजा शहर में हमास के लड़ाके पूरा जोड लगा रहे हैं कि किसी तरह से इसराइली सेना को जमीनी युद्ध में हरा दे लेकिन हाई टेक और घातक हतियारों से लेस इसराइली सेना बेरहम हमले कर रही हालात ये हो गए हैं कि हमास के टॉप कमांडर से लेकर आईडियफ से मूर्चा लेने वाले हमास लड़ाके बहुत बड़ी तादात में मारे गए हैं हम आपको आगे बताएंगे कि कैसे अमेरिका भी अब गाजा में मारे जा रहे फिलिस्तिनियों की मौत पर आँखे मूंद रहा है और क्यों और कैसे हमास के टॉप कमांडर अचानक बड़ी संख्या में मारे जाने लगें मिडल इस मीडिया में इस वक्त गाजा युद्ध पर दो तरह के दावे चल रहे हैं मिडल इस मीडिया में ये खबर तेजी से उड़ रही है कि मिडल इस और पश्री मेशे में मौझूद कई मुस्लिम मुलकों ने अंदरी अंदर हमास को घा तक धोखा दिया है जिसके वज़ा से हमास अब गाजा में बुरी तरह से हारने लगा है हमास चीप इसमाईल हानिया और टॉप कमांडर याहिया से नवार को भी अंदाजा नहीं था कि तुर्की जैसे मुस्लिम मुलक हमास से गद्दारी करेगा हमास को ये भी अंदाजा नहीं था कि मुस्लिम मुल्क कतर इस्राइल की इशारे पर हमास को सरिंडर करने के लिए मजबूर करने लगेगा हमास को मुस्लिम मुल्कों ने दिया धोखा हमास के कमांडर अबू बैदा का दावा है कि कतर ने एक समझ होता हमास के सामने रखा था जिसमें कतर कह रहा था कि अगर हमास हत्यार डाल दे और इस्राइली सेना के सामने सरिंडर कर दे तो इसराइली सेना हमास के लड़ाकों और कमांडरों की जान बक्ष देगा हमास के सामने कतर में ये भी शर्त रखी थी कि हमास को गाजा छोड़ना पड़ेगा और पूरे गाजा में एक गैर हमास दलों की सरकार बनेगा लेकिन हमास ने कतर, अमेरिका और इसरेंडर समझोते को ना सिर्फ ठुकरा दिया बलकि दिसंबर 2023 से नौजरवरी 2024 की भीक कम से कम दस बड़े हमले इसरेली सेना पर कियें जरा देखिए हमास की मिलिटरि विंग की ये वीडियो जिसमें हमास के लड़ाके इसरेली सेनिकों पर रोकिट से सीधा हमला कर रहे है हमास मिलिटरि विंग के इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि इसराइली लड़ाके घाजा सिटी में आपरेशन करने जा रहे हैं लेकिन इसी पीच एक तबाह इमारत की बैलकनी से रॉकिट से हमला किया जाता है जो सीधे इसराइली सेने के पास आकर गिरता है इसके अलावा हमास लड़ाकों को खादक हत्यारों के साथ मलबे और तबाह वाहनों के पीचे से भी हमला करते हुए देखा जा सकता है हमास इस वीडियो से ये साबित करने पर तुला है कि हमास अभी पूरी तरह से जिन्दा है और इसराइली सेना को भारे नुकसान पहुंचाने में सक्षम है אתמול חשפנו באל בורג' את מפעל הייצור הרקטות ואמצעי הלחימה הגדול ביותר של החמאס במהלך הפעילות המבצעית להשמדת התשתית התת-קרקעית של המפעל נגרם פיצוץ כתוצאה מיירי טנק שזיה מטרת אויב בשטח ככל הנראה, פגז של הטנק פגע בעמוד חשמל סמוך שגרם להפעלת המיתן इसराइल ने भी पिछले 24 घंटे में हमास के अड़ों पर भयानक हमले किये हैं इधर इसराइल ने मध्धे और तक्षनी गाजा में बंबारी और जमीनी घुसपैट तीस कर दी है रात बर हुए हमलों में दरजनों लोग मारे गएं जिनमें राफ़ा शेहर में एक ही परिवार के 15 लोग मारे गएं फिलिस्तिनी प्रशासन के मताबिक 23,000 से ज्यादा फिलिस्तिनी तीन महीने से ज्यादा की जंग में मारे जा चुके हैं हैरानी की बात तो ये है कि अब अमेरिका भी कहने लगा है कि जब तक हमास सरिंडर नहीं कर देता या फिर हमास का सफाया नहीं हो जाता है तब तक इसराइल युद्ध नहीं रोकेगा यानि अमेरिका कहना चाहता है कि चाहे भले ही इस्राइली हमले में और ज्यादा फिलिस्थीनी मारे जाने लेकिन अब इस्राइल पर युद्ध रोकने के लिए दबाव नहीं डाला जाएगा इस्राइल की राजधानी तेल अवीव से 9 जनवरी 2024 को आई इन तस्वीरों को देखी जहाँ पर अमेरिकी विदेश मंत्रे एंट्री ब्लिंकन इस्राइल के प्रदहन मंत्रे बिन्यमिन नेतन याहू के साथ मीटिंग कर रहे हैं नेतन याहू के चेहरे को देखकर साफ अंदाजा लगाया जा सकता है कि उन्हें गाजा में हमले और तेज करने की हरी जंडी अमेरिका की तरफ से अमेरिकी विदेश मंत्री एंट्री ब्लिंकन दे रहे हैं अब अमेरिकी विदेश मंत्री एंट्री ब्लिंकन और इस्राइली रक्षा मंत्री योग गैलन्ट की ये तस्वीर भी देखी जिसमें दोनों ना सिर्फ मीटिंग कर रहे हैं बलकि दोनों देशों के रक्षा और खुफिया विभाग से जुड़े अधिकारियों के साथ घाजा युद के हर पहलू की जानकारी एक दूसरे को दे रहे हैं एंटिनी बलिंकन के साथ चलते इसराइली रक्षा मंत्री योग गैलन्ट के हाव भाव को देखी जिससे साफ पता चलता है कि इसराइल आने वाले दो से तीन हफ़तों में हमास पर भयानक हमले और करने जा रहा है एंटिनी बलिंकन के केवर और इरादे हमास और फिलिस्तीनियों को लेकर बदलने लगे हैं और इरान कंचिन्यू तो ओपनली कॉल फिलिस्तीनी राश्पती महमूद अबबास से भी मिले बलिंकन ने हमास लड़ाकों को लेकर राश्पती महमूद अबबास को क्या समझाया इसकी खबर अभी बाहर नहीं आई है लेकिन रामल्ला शेहर में राश्पती महमूद अबबास और बलिंकन की मुलाकात होते ही जूरदर प्रदर्शन शुरू हो चके हारते हमास और मरते फिलिस्तीनियों के बीच फूटा गुसा साबित कर रहा है कि इसराइल के बाद अब फिलिस्तीनी अमेरिका को भी अपना कटर दुश्मन मानने लगें इसराइल और हमास के बीच खूनी चड़ा तेज होती जा रही है जस बीच इसराइली सेनग प्रवक्ता डैनियल हगारी ने हमास और इसराइल के बीच जारी संगर्श को लेकर बड़ा दावा किया हुगारी के मताबएक इसराइली सुरक्षा बलो ने उद्ञारी गुजा से हमास के आतंकियों का पूरी तरह से सपाया कर दिया है इस्राइली सेना प्रवक्ता के मताबेख अब तक 8000 से ज्यादा हमास के आतंगी मारे जा चुके हैं इस्राइली सेना के दावों के मताबेख इस्राइली सेना अब तक हमास के सबसे टॉप 11 से ज्यादा कमांडरों को मार चुकी है जबालिया इलाके में बटालियन कमांडर, डिप्टी ब्रिगेड कमांडरों और फील्ड में मौझूद लड़ाकों का नित्रत हुआ करने वाले 11 कमांडर मारे गए हैं जिसमें सबसे टॉप कमांडर वरिष्ट एहमद रेंडर भी शामिल है इस बीच आईडिया फॉर शिन बेट ने मध्ध गाजा में हमास की नुसीरत बटालियन के कमांडर इसमाईल सिराज और उनके डिप्टी एहमद वहाबा को हवाई हमले में मार दिया है नुसीरत बटालियन ने कथे तोर पर साथ अक्तूबर को किबुत्स बेरी पर हुए हमलों की जिम्मदारी ली थी इसराईली सेना के मताबक मध्ध गाजा के शरनारती शिवर हमास लडाकों से भरे हुए हैं जब कि खान यूनस इलाके में हमास का भुमिगत सुरंग नेटवॉर्ग इसराईली सेना के जीत में सबसे बड़ी रुकावट बना हुए है इसराईली सेना ने ऐलान किया है कि गाजा जंग दोहजार चौबीस में पूरे साल तक जारी रहेगी इसराईली सेना के प्रवकटा ज'नील हगारी के मुताबक दक्षनी गाजा में हमास के लड़ाके अब पूरी तरह से एक्टिव हो गए है इसराइली सेना का साफ कहना है कि दक्षनी गाजा में अभी हमास के आतंकियों को खत्म करने में वक्त लगेगा लेकिन जिस तरह से हमास के लड़ाकों के खिलाब कतर और तुर्की जैसे मुलक इसराइल का साथ दे रहे हैं उससे ये तै हो चुका है कि अब हमास को ना तो एरान और ना ही हिजबुल्ला बचा पाएंगे